हां जी बेटा है यह अपना हो ही एक एक तो बर्दा ही लेक्टर चल रहा है जीज़े विच मैं तो आनों दस रही चीगी कि अबीलियन ग्रूप हमेशा नॉर्मल सब ग्रूप हुंदा है यह ते जी एहे भी हमेशा ट्रिवियल नॉर्मल सब ग्रूप सु हुंदे अपने को ल नॉर्मल सब ग्रूप जीज़े त्याओ धिक ठीक है अपने थिहम शान दे यह है इसी कुछ की दिहें की अच्यारण ग्रूप फीक ग्रूप जी इस नॉर्मल सब ग्रूप जी ठीक है है तहां आपकर फाइं आपकर एश्च पर फाइँ पर हो रिजल्स जिन ऑन पन्सें प और ग्रीन कुले है तहुत बेगार है कि किसे भी सब ग्रुप tudनाads कि अश्क आपने यहाईर नौ्मल सब ग्रुप कहांगे एपने रिजल्ट इजहे आपने रिजल्ट शोह करना सब्क्राइब है जिस एपने ठीधे रिजल्ट प्रिजु सbगूप और है आपने को बेगि फॉल्स पॉल्स इस पेस कर दा हूं यह गुद्ग में ज़ Dwore नॉर्मल savage मतूब्प परॉम्प कर видео इत मींज की हो गया जी एच इस इकल टो एच जी फोर आवरी जी बलांग्स चू कैपितल जी फ्रॉम दड़ डेफिनिशन आफ नॉर्मल सब ग्रूप है ना जी एच इकल टो एच जी हो जाएगा अवस्तों बार अपने तोब दे जिरा है गया गया नेक्स्ट अगे अपने को में गहाँ कि प्रॉस ध बिल्म घे जी फ woll Ilत एख बिलांग्सी कपितल एच बिलौस भिलया अगाढ्स भाइच पिलांग्स घे एख capital G the element लगता, such that GH belongs to GH capital, clear, है न, ये तो होए गई, but GH is equal to HG because of normal subgroup clear, therefore GH belongs to किनू हो गया, HG नू हो गया, okay होन HGH elements किस तरह होन गया, like this one H1G, where H1 belongs to capital H clear, होने दे विच तुसी inverse लेलो, G inverse है देर आजेगा अपने गोली G inverse बन गया इवाला, G ये देर आगया, G inverse बन गया, तो GHG inverse is equal to H1 where H1 किनू जा रहे गया, capital H नू जा रहे, जे H1 capital H नू जा रहे, it means GHG inverse कि दा element बन जेगा, अपने गोली capital H दा element बन गया इही चीज आपने इथे show करनी सी ही, clear बेटा, means जे कोई भी subgroup आपने गोले normal subgroup है तो GHG inverse कि दा element हुएगा, capital H दा element हुएगा converse पार्ट देविच हुन आपने इचीज गीवन है कि H भी ये subgroup of G such that GHG inverse belongs to capital H, for every H belongs to capital H and G belongs to capital G आपने show करना है, H इजे normal subgroup, normal subgroup show करना मतलब कि ये definition according, AH, left coset is equal to right coset for every A belongs to capital G ओके, H आपा show करना है हुने इचीज दानु बतागे कि A belongs to G let A belongs to G be any element then by given hypothesis जी में कि आपनु आपनु आप रिजल्ट गीवन है G दी जगा ते A लिख लगता AH A inverse belongs to capital H for every H belongs to capital H let होना आपनु पताया, AH belongs to AH आपने left coset दानी element आपनी तरफ तो consider कर लिया AH belongs to AH देखो, एक कुछ steps है यह आपना आप देखो, लोग consider करांगे left coset लेके चल पे ठाइखे, हूंजे आपने आपाई A दे नाल, A inverse A लगा दिए, कोई फर्क नीपे यह आपने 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 कोले वापस बन जएगी AH ही बन जाएगा ता A inverse A बना दिता आपने अपने उत्यानल देखिए यह अपने को लिए यह एक element है यह एक element है यह एक element है यह एक element है इस element belongs to H and यह की है इधी right coset clear पेटा यही ते आनना समझे नहीं यही की है h नो जारे element and this is the right side of h clear h a बन गया it means की हो गया h belongs to h element अपा h capital h दले के चले सी चला है h h गया similarly अपा की करांगे हो क्योंकि अपने देखो show की करना सी left to right देखको show करना सी left coset right coset h is equal to h पेलना h h the subset show करता हुन h h the subset show करने ओधे वस्ते हुन आपाने consider कर लिया let b is equal to a inverse b यानी element of g अपा हुन g दा यानी element लेल b is equal to a inverse by given hypothesis हुन आपानू पता है कि जीरी चीज आपानू गीवन है कि g h g inverse belongs to capital h ओधे according जी आपा लेके चले ता b h b inverse belongs to capital h clear but b is equal to a inverse ता b दी वैल्यों आपाने a inverse put कर देते गी a inverse h a inverse दा inverse means a बन जीगा means गी है a inverse h a belongs to capital h a b capital h नो चला गया आपने को ले ता हुन आपा consider की ता गा right coset क्योंकि आपने right coset शो करना है left coset दा सबसे ता right coset आपा लेके चल पे h a belongs to capital h है okay step same अपने को ले हुन एजे बिच आपा अगली सैड ते a a inverse ले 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 लेगा ठीका कोई फर्क नहीं पेगा इदी value 1 नहीं होएगी brackets change कर दीते है हुन a की है एक कालिमेटर that is belongs to capital h and this is the left coset okay means h a belongs to a h where h a is the element of capital h it means h a is the subset of a h from one end to from this and this one h a is equal to a h okay for every a belongs to g hence h is the normal this is the definition of normal subgroup h की बानके अपने को ले normal subgroup clear बिचा इनन steps नो जे रहा हुन दे हमेशा लिख के जरूर देखा करो क्योंकि परन्दे विच कही बड़ यह steps easy लग दिया जोदो आपा लिख के देख थोड़ी confusion हो जान दिया इस करके लिख के इनना दि जरूर प्रैक्टिस करें करो बीटा next यही अपने को ले थिरूर्म है गयागी that is the की h be a subgroup of g अपने को ले h अपने को ले कोई subgroup है g h be a subgroup of g then the following statements नो अपना equivalent show करना है ठीक है equivalent नो तो मतलब किया है जरी 1st statement तो अनो given है 2nd तो उसी proof करना है 2nd given है 3rd proof करना है 3rd given है 2nd proof करना है clear हों तो आपा फर्स यह आपा नो गी है 1st given है कि g h g inverse belongs to capital H for every g belongs to capital G and h belongs to capital we have to show that g h capital h g inverse is equal to capital H ठीक है यह चीज आपाने शो करनी हैंगी होने इक इस तरह शो करांगे बिखो since आपनों पताएगा कि g h g inverse belongs to capital H ठीक है यह चीज आपनों गी बनी हैंगी ताहा होन जे यह h dh element है, ताहा इट is equal to sum h one, for sum h one belongs to capital H clear यह कोई doubt नहीं है, जे यह h one दी equal है, ताहा है, आपा की कोई एकल टो एकल टो एच फोर एवरी जी ब्लोंग्स चू कैपिटल जी क्लियर दोनों साइट आपने की कितागा पोस्ट मल्टिप्लेई कर लिया जी देनाल प्रैकेट्स नों चींज कर दिता जी जी इनवर्स लगा दितागा ते एदी वैल्यू ए आ जाएगी अपने को लिए क् प्रैकेट वीच उनन ग्हेट एकल टो एच जी जी गीवन आ पनँ जी जी इन्वर्स ब्लोंग्स नु आ जी शो गनने एहे भी बहुत इजी पार्ण है कि जी एच जी इपल टो लेफ्ट को सेट राइट को सेट दे एकल आ पनँ फर एवरी जी बिलोंग्स जी ताहना तुस में GHG inverse belongs to capital H it means all results कि आपस्टे को दुझे दे equivalent next theorem that is let H and K be two subgroups of a group G H ते K की subgroups of group G then आपाने show करना है if H is a normal subgroup of G ठीक है जे आपानो पहलना देखो गीवन था सर्फ subgroup C given है H ते K की subgroup पर G आपानो second given है कि if H is a normal subgroup of G then H K is equal to K H is a subgroup of G ठीक है आपानो इदे विच आपानो गीवन है की H normal subgroup भी यह जीदा जे normal subgroup है H जीदा ता आपने show करना है कि H K is equal to K H is a subgroup of G इचीज शो करना है आपने फर्स्ट पार पर देच आपा फर्स्ट पार्ट पहला प्रूफ कर देच की गीवन H is a normal subgroup of G जोदो हुना आपनो पता है normal subgroup है ता आपने की किता ते H K equal to K H नूँ अपा sorry H K is equal to K H नूँ अपाने subgroup of G शो करना है जो आपने है की किता K दा any element लेले सब तो पलना था K दा any element लेता B belongs to K B any element such that H B is equal to B K ठीक है H B is equal to B K क्यों एद्धा क्यों होए देखो K की है K is the subgroup of G clear K is the subgroup of G ते B की दा element है K दा ते जिनने भी K दे element हो हो G दे भी element होंगी clear ता means B is the element of G and H is the normal subgroup जे H normal subgroup है ता according to the definition of normal subgroup we can write H B is equal to B H क्योंकि जे B K दे element है ता B G दे element होएगा H B is equal to B H ओके belongs to किनू हो गया है K H दे होगा एगल भी clear है for every B क्योंकि B की दा element है K दा element है it means B H किनू belongs to हो गया K H दा element हो गया ओके it means की हो गया है H K is the subset of K H H K is the दे हो H B की दा element है H K दा element है ते B H की दा element है K H दा element है it means H K is the subset of K H second आपा ने लगता B H is equal to H B H B की दा element है H K दा element है and B H belongs to H K it means K H is the subset of H K तर दोना तो आपने को ले रिजल्ट के आगया दोनों की है इक्वल है हुझे दोनों इक्वल है then by theorem 2.18 ठीक है यह लास्ट चेप्टर च आपा थियोर्म किती सी की इजे सब ग्रूप आफ जी बन जी गए है अपने इजे दोनों आपने को ले दो सब ग्रूप से अपने को ले ता हो की है उनना धी H K is equal to K H ता यह आपा लास्ट चेप्टर च थियोर्म किती सी की 2.18 उस्ते अपने को लेगी है यह सब ग्रूप आफ जी बन जी गए है कि पागोई को सब्ग्रूप जीए hablar ता हुक्झ न इस जी गए वास्ट चुक्टािए लन्यग और लिह cell week जी आपने को लेगी है यहीं ने पाँए है शब्ग सेहां जी पहने अपने अट देल हमें की लगे प्रूप लेड के लों यहीं इसे इकल टू के यह चीजे सबग्रूप ओफ जी हुने नू अपकी करना गया नॉर्मल सबग्रूप शो करना गया तो नॉर्मल सबग्रूप जो तो सी शो करना गया अपको परला था एक कि एलिमेंट जेदा हुँ कंसिडर करांगे कि लैट जी ब्लोंग्स तो । जी इंवर्स इस इकल टूप ये विच्छा चीज आपने इ क्योंकि ये यह आडेंटिटी या ना अडेंटिटरी जेगा तो आपने के कि दिता जी इन्वर्स जी लिख दिता अगर ठीक है क्योंकि एधी वैल्यू अदेंटिटी ही बन जाएगी उसवर ब्रैकेट्स लगा दिती है हो नहीं एच भी नॉर्मल सब्गूरूप है के भी नॉर्मल सब्गूरूप है क्लियर तहां एधी वैल्यू की दे इकल होजेगी सब्ग्रूप है क्लियर दित्ब्रियर जी दे अग्जाम्बल नेक्स लेक्चर दे इच मैं दस्खांगी थेंक यू ।